हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको सिखाने वाले हैं कि मार्केट में हलवाई मावा कैसे बनाते हैं, जिसे आप भी घर पर आसानी से बना सकते हैं। जब भी कभी त्यौहार या कोई फंक्शन होता है तो मन करता है कोई मिठाई बनाने का, तो आप इस दूध से बनने वाली मावा से आप पेड़े बना सकते हैं, बर्फ़ी बना सकते हैं, गुजिया बना सकते हैं और भी बहुत सारी मिठाई बना सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, घंटी का बटन दबा दें और दोस्तों में भी शेयर ज़रूर करें। चलिए बना लेते हैं आज की ये रेसिपी। लक्ष्मी मिष्ठान भंडार हाट के नज़दीकी वीवर यहाँ से मिठाइयाँ व अन्य सामान आदि खरीद सकते हैं। यहाँ की मिठाइयाँ सौ परसेंट शुद्ध होती है, यहाँ के ओनर ये दावा करते हैं। आप यहाँ से बर्थडे केक व बर्थडे का सामान, ice cream, cold drink, paneer bread pakora, samosa, chocolate वगैरह खरीद सकते हैं। आप शादी पार्टियों व फंक्शन आदि में मिठाइयाँ बुक करने के लिए ओनर से संपर्क कर सकते हैं। ओनर का नंबर आप स्क्रीन से नोट कर ले, हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इनका नंबर डाल देंगे। यहाँ पर ज़्यादा मात्रा में बनाया जा रहा है। यहाँ पर 40 केजी दूध का मावा बन रहा है। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से दूध ले। दूध को गर्म करने के लिए बॉयलर का यूज कर रहे हैं। दूध को बॉयलर में डालकर गर्म करेंगे। पहले सारे दूध को उबाल कर निकालते जाएंगे, बाद में बॉयलर की कैपेसिटी के हिसाब से मावा बनाते रहेंगे। लेकिन आप घर में कढ़ाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब दूध में उबाल आ चुका है, इसको पकाते रहेंगे जब तक दूध गाढ़ा नहीं हो जाता। अब दूध गाढ़ा होना शुरू हो चुका है। अब इसमें हम तीन केजी चीनी ऐड कर देंगे। ये तीन केजी चीनी चालीस केजी दूध के लिए है। आप दो केजी दूध में डेढ़ सौ ग्राम चीनी का इस्तेमाल करें। एक केजी में लगभग पचहत्तर ग्राम चीनी का यूज होता है। हम साथ में दो केजी दूध की रेसिपी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, आप वहां से सामग्री नोट कर सकते हैं। अब मावा बनना शुरू हो चुका है। अब इसमें लगभग 200 ग्राम घी डाल देंगे। घी डालने से मावा का कलर अच्छा आता है, थोड़ी लाली सी आ जाती है। आपने मार्केट वाला मावा देखा होगा, थोड़ी हल्की सी लाली होती है। अब इसको और गाढ़ा होने देते हैं। अब मावा हमारा तैयार हो चुका है, इसको निकाल लेंगे दूसरे बर्तन में। आप जब भी घर पर बनाओ ये ध्यान ज़रूर रखें कि मावा नीचे तली में नहीं लगे।
इसको बराबर चलाते रहना है। थोड़ा टाइम ज़रूर लगेगा, पर अपने हाथों से बनाकर खाने का मज़ा ही कुछ और होता है। अब इसको फैला देंगे और ठंडा होने देंगे। बाद में आप इससे Burfi बना सकते हैं, पेड़े बना सकते हैं, गुजिया बना सकते हैं। इनकी वीडियो हम पहले ही चैनल पर अपलोड कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखी तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। आप भी ज़रूर मावा से अनेकों मिठाई बनाकर ज़रूर खाएं। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और साथ में ही घंटी का बटन भी दबा दे। दोस्तों में भी शेयर ज़रूर करें और अपने सुझाव हमसे ज़रूर साझा करें। आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में किसी और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय फ्रेंड्स।